Hello dear student, welcome back to my channel NIOS की पढ़ाई। और आज की यह वीडियो लेके आया हूं समाज शास्त्र, SOCIOLOGY, समाजशास्त्र सब्जेक्ट कोड 331, कक्षा 12वीं अर्थात क्लास ट्वेल्थ। जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, सारे के सारे महत्वपूर्ण प्रश्न इस वीडियो में मैं कवर करूंगा। वीडियो देखकर जाना, 100% पास हो गए। सारे के सारे महत्वपूर्ण प्रश्न जो भी पिछले 10 साल के पेपरों में आए हैं, सारे के सारे महत्वपूर्ण प्रश्न आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। दो बार वीडियो देख लोगे, 100% पास हो गए। तो चलते हैं अब वीडियो की तरफ। सबसे पहला प्रश्न, समाजशास्त्र के पितामह कौन है, अर्थात फादर ऑफ SOCIOLOGY। समाजशास्त्र के पितामह हैं अगस्त काम्टे। अगस्त काम्टे को समाजशास्त्र का जनक अर्थात पितामह कहा जाता है। दूसरा प्रश्न, सामाजिक नियंत्रण का क्या अर्थ है और सामाजिक नियंत्रण के प्रकार बताइए। देखिए, समाज, समाज अर्थात लोगों का समूह, समाज में नियंत्रण, नियंत्रण अर्थात किसी भी गलत कार्य को होने से रोकना। मैं एक छोटा सा उदाहरण देता हूं। अगर आप समाज में हैं और समाज में रोड पर, सड़क पर कोई व्यक्ति गाली दे रहा है तो वो रोकना चाहिए। अब यह दो तरीके से हो सकता है, औपचारिक और अनौपचारिक। तो सामाजिक नियंत्रण दो प्रकार का होता है, औपचारिक और अनौपचारिक। औपचारिक नियंत्रण कौन करता है? पुलिस, कानून, जिसमें क्या होता है, जो गलत काम करने वाला व्यक्ति होता है उसको सजा होती है, जेल भी हो सकती है और जुर्माना भी हो सकता है। और अनौपचारिक नियंत्रण कौन करता है? परिवार, समाज, बुजुर्ग, अड़ोसी पड़ोसी और रिश्तेदार। अब एक छोटा सा उदाहरण लेते हैं। अगर आप सिगरेट पी रहे हैं, पार्क में खड़े होकर या पब्लिक प्लेस पर आप सिगरेट पी रहे हैं और वहां पर कोई पुलिस वाला आता है और आपसे कहता है कि आपका चालान कटेगा, अब आपको 200 रुपये जुर्माना देना है, तो यह एक औपचारिक नियंत्रण है जिसे कहते हैं फॉर्मल कंट्रोल। अब इस बात को दूसरी तरफ से समझते हैं। आप सिगरेट पी रहे हैं और वहां पर आपके पिताजी आ जाते हैं और वो आपके कान के नीचे दो थप्पड़ लगाते हैं, तो यह अनौपचारिक नियंत्रण है।
औपचारिक नियंत्रण में आपको जेल हो सकती है, आपको जुर्माना हो सकता है। अनौपचारिक नियंत्रण में आपकी बदनामी होगी और आपकी अगर आंखों में शर्म होगी, अगर आप अपने पिताजी की इज्जत करते होंगे या समाज की इज्जत करते होंगे तो ही आपको यह लगेगा कि आपने कुछ गलत कार्य किया है। तो यह अंतर था औपचारिक और अनौपचारिक नियंत्रण में। अगला प्रश्न, जनसंख्या विस्फोट क्या है? जनसंख्या विस्फोट, जनसंख्या विस्फोट का अर्थ है एक ऐसी स्थिति जिसमें किसी गांव, किसी शहर, किसी देश की जनसंख्या बहुत तेजी से बढ़ती है। उदाहरण के लिए हम बात करते हैं, जब हमारा देश आज़ाद हुआ था तो हमारी जनसंख्या लगभग लगभग 40 करोड़ थी और आज के समय में यानी पिछले 75 सालों में हमारे देश की जनसंख्या 140 करोड़ हो गई। तो यह एक ऐसी स्थिति है जिसमें जनसंख्या बहुत तेजी से बढ़ती जा रही है, जनसंख्या पर कोई भी नियंत्रण नहीं रह रहा। तो इस स्थिति को जनसंख्या विस्फोट कहा जाता है। अगला प्रश्न, चार वर्ण बताइए, अर्थात भारत की वर्ण व्यवस्था बताइए। देखिए, भारतीय समाज में चार वर्ण होते थे और होते हैं। नंबर एक, ब्राह्मण। ब्राह्मण यानी कि पंडित जी। ब्राह्मण का काम समाज में होता था शिक्षा देना और लोगों को पूजा पाठ करवाना। दूसरा वर्ण है क्षत्रिय। क्षत्रिय अर्थात राजपूत अर्थात योद्धा। यह एक ऐसा वर्ण था जो समाज में लोगों की रक्षा करता था, राज्य की रक्षा करता था। अगर राज्य के अंदर या बाहर किसी भी तरह की कोई भी सैन्य सहायता की आवश्यकता होती थी तो यह लोग सैन्य सहायता देते थे और बाकी सभी वर्णों की रक्षा करते थे। इसको रक्षक भी कहा जाता है। तीसरा वर्ण है वैश्य। वैश्य यानी कि कमाने वाले, बनिया लोग। इनका काम होता था समाज में व्यापार को देखना, व्यापार को बढ़ाना और दूसरे देशों में जाके पैसे कमा के लाना और अपने देश की अर्थव्यवस्था को मजबूत करना। चौथा वर्ण था शूद्र। शूद्र अर्थात एक ऐसा वर्ण था जो बाकी के तीनों वर्ण की सेवा करता था। समाज में साफ सफाई का काम, समाज में गंदा और मैला ढोने का काम शूद्रों को दिया जाता। तो इस तरह हमारे समाज को चार वर्णों में विभाजित किया गया था, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। अगला प्रश्न है, समाजीकरण का क्या अर्थ है और समाजीकरण के क्या घटक हैं?
देखिए, समाजीकरण का अर्थ होता है ऐसे तौर तरीके, ऐसे रहन सहन, ऐसी बातें जो किसी भी व्यक्ति को समाज में सीखने के लिए, समाज में रहने के लिए आवश्यक होती हैं। हर एक व्यक्ति का समाजीकरण होता है, अर्थात हमको समाज में किस तरह व्यवहार करना है, यह सब हम कहाँ से सीखते हैं, इसके लिए समाजीकरण के घटक हैं। उदाहरण के लिए, आज मैं जो कुछ भी हूँ, जैसा दिखता हूँ, जैसा बोलता हूँ, जैसा खाता हूँ, पीता हूँ, रहता हूँ, बातें करता हूँ, यह मेरे समाजीकरण पर निर्भर करता है। अब मेरा समाजीकरण किसने करा, अर्थात समाज के अंदर आपका समाजीकरण कौन करता है? नंबर एक, परिवार, अध्यापक, मित्र, रिश्तेदार, दोस्त, सोशल मीडिया, विद्यालय, आपके अड़ोसी पड़ोसी, यह सभी समाजीकरण के घटक होते हैं। हम सभी लोग समाज में जैसे भी व्यवहार करते हैं, जैसे भी दिखते हैं, बोलते हैं, हमारे समाजीकरण के ऊपर ही निर्भर करता है। समाजीकरण का अर्थ होता है समाज में सीखना, रहना और व्यवहार करने की प्रक्रिया समाजीकरण कहलाती है। अगला प्रश्न, आदिवासी कौन होते हैं और आदिवासियों की क्या-क्या समस्या होती है? देखिए, आदिवासी लोग ऐसे लोग होते हैं जो अपना जीवन जंगल के अंदर, वनों के अंदर गुजारते हैं और रहते हैं। उनकी सभी आवश्यकताएं जंगलों पर, वनों पर और पेड़ पौधों पर निर्भर होती हैं। ऐसे लोगों को आदिवासी कहते हैं। भारत में कुल जनसंख्या का आठ प्रतिशत लोग आदिवासी जनसंख्या है। तो आदिवासियों की समस्याएं, आदिवासियों की समस्या निम्नलिखित हैं। आदिवासियों के पास संपत्ति नहीं होती, शिक्षा की कमी होती है, आदिवासियों का शोषण होता है, बंधुआ मजदूरी, तकनीकी ज्ञान की कमी, अर्थात इनको टेक्नोलॉजी के बारे में भी पता नहीं होता। इनके पास कोई भी रजिस्टर्ड, जैसे हमारे पास रजिस्टर्ड ज़मीन है, मकान है, इनके पास कोई भी रजिस्टर्ड संपत्ति नहीं होती और विज्ञान से काफ़ी दूर रहते हैं। जैसे हमें पता रहता है ना कि टेक्नोलॉजी क्या चल रही है, लेकिन आदिवासी लोगों को इस तरह कुछ पता नहीं होता। बड़ी-बड़ी कंपनियां जंगलों में जाती हैं और वहाँ पर अपने प्लांट लगाती हैं, तो इनको जहाँ पर ये रहते हैं वहाँ से भगा दिया जाता है। यह भी आदिवासियों की एक प्रमुख समस्या है। शिक्षा की कमी, यानी कि आदिवासियों के लिए उचित विद्यालयों की व्यवस्था नहीं होती, इनके बच्चे उस शिक्षा को प्राप्त नहीं करते जो अन्य लोगों के बच्चे प्राप्त करते हैं। समाज से दूरी, यानी कि जो हमारा समाज है, जैसे कि हम दिल्ली में रहते हैं, तो उसी तरह आदिवासी समाज से उचित दूरी बनाकर रखते हैं, समाज की मुख्य धारा में शामिल नहीं होते। तो यह है आदिवासियों की प्रमुख समस्या है। आदिवासियों के लिए एक शब्द का प्रयोग और किया जाता है, वह है जनजाति। अगला प्रश्न, धर्मनिरपेक्षता क्या है? देखिए, धर्मनिरपेक्षता यानी कि धर्म से उचित दूरी बना के रखना। हमारे संविधान के अंदर धर्मनिरपेक्षता को कुछ इस तरह परिभाषित किया गया है। धर्मनिरपेक्षता यानी कि धर्म के आधार पर कोई भी फैसला नहीं होता। जैसे कि हम बात करते हैं, हमारी राष्ट्रभाषा हिंदी है, हमारा राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है, लेकिन भारत के अंदर कोई भी धर्म राष्ट्र धर्म नहीं है। सभी धर्मों को समान सम्मान और समान महत्व दिया गया है। भारत की सरकार धर्म के आधार पर कोई भी फैसला नहीं करती। यही नीति धर्मनिरपेक्षता कहलाती है। धर्मनिरपेक्षता अर्थात धर्म को कहीं भी किसी भी बात का कोई भी कारण नहीं माना जाएगा, धर्म से उचित दूरी बना के रही जाएगी और धर्म के आधार पर किसी भी तरह का कोई भी भेदभाव नहीं किया जाएगा। यही नीति धर्मनिरपेक्षता की नीति कहलाती है और भारत के संविधान में यह एक महत्वपूर्ण शब्द है। हमारा संविधान और भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश हैं। सांप्रदायिक हिंसा क्या होती है और सांप्रदायिक हिंसा के कारण? सांप्रदायिक हिंसा का मतलब होता है जब किसी एक धर्म के लोग दूसरे धर्म के लोगों के खून के प्यासे बन जाते हैं, उन्हें मारते हैं, काटते हैं। जिस धर्म की संख्या के लोग कम होते हैं तो दूसरे धर्म के लोग उन्हें मारना प्रारंभ कर देते हैं। इस तरह की हिंसा को सांप्रदायिक हिंसा कहते हैं। सांप्रदायिक हिंसा के निम्नलिखित कारण हैं। नंबर एक, अनपढ़ लोग, अशिक्षित लोग। जो लोग पढ़े लिखे नहीं होते वह बहुत ही आसानी से एक दूसरे धर्म का दुश्मन बन जाते हैं। उन्हें लगता है कि हमारा ही धर्म सबसे महत्वपूर्ण है। दूसरी तरफ पढ़े लिखे लोग जो होते हैं वो सांप्रदायिक हिंसा से दूर रहते हैं। कट्टर, कुछ ऐसे लोग होते हैं जो अपने धर्म को लेकर कट्टर होते हैं, कट्टर हिंदू, कट्टर मुसलमान। तो भैया ऐसे लोग भी दूसरे धर्म के लिए खतरनाक होते हैं। सामाजिक भूमिका का अर्थ होता है समाज के अंदर मिलने वाली जिम्मेदारी।
समाज के अंदर आपकी क्या स्थिति है, आप समाज में क्या काम करते हैं, आप समाज के लिए किस प्रकार उपयोगी हैं। तो सामाजिक भूमिका जो होती है दो प्रकार की, एक तो होती है अर्जित और एक होती है प्रदत्त। अर्जित भूमिका की तरफ चलते हैं। देखिए, बाय प्रोफेशन मैं एक अध्यापक हूँ, यानी कि अध्यापक बनने के लिए मैंने जीवन में संघर्ष किया होगा। मोदी जी प्रधानमंत्री हैं, तो प्रधानमंत्री बनने के लिए भी उन्होंने संघर्ष किया होगा। कोई वकील साहब हैं, कोई डॉक्टर साहब हैं, कोई एसएसपी हैं, कोई डीएसपी हैं। तो यह व्यक्ति जन्म के साथ ही अध्यापक, एसपी, डीएसपी या प्रधानमंत्री तो नहीं थे। इसके लिए उन्होंने समाज में मेहनत की होती है, संघर्ष की होती है और अपने कर्म के अनुसार एक समाज में भूमिका बनाई होती है। तो ऐसी भूमिका जिसके लिए हम संघर्ष करते हैं, जैसे कि अध्यापक की भूमिका, वकील की भूमिका, प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री की भूमिका, तो ऐसी भूमिका को हम बोलते हैं अर्जित भूमिका, यानी कि अर्जित स्थिति। अब दूसरी भूमिका है प्रदत्त। प्रदत्त यानी कि जिसके लिए आपको कोई विशेष मेहनत नहीं करनी पड़ती। आप किसी के भाई हैं, आप किसी के दोस्त हैं, पति हैं, आप किसी के छात्र हैं, तो इस भूमिका के लिए आपने समाज में कोई भी विशेष मेहनत नहीं की होती, तो इसको बोलते हैं प्रदत्त भूमिका, यानी कि यह भूमिका आपको दी गई है, आपने अर्जित नहीं की। तो दो तरह की भूमिका हो गई, अर्जित भूमिका और प्रदत्त भूमिका। इसको बोलते हैं सामाजिक भूमिका अथवा सामाजिक स्थिति। अगला प्रश्न, गरीबी क्या है और गरीबी के क्या कारण हैं? देखिए, गरीबी समाज के अंदर एक ऐसी स्थिति होती है जिसमें कोई भी व्यक्ति अपने लिए रोजगार एकत्रित नहीं कर पाता, भोजन की व्यवस्था नहीं कर पाता, रहन सहन की व्यवस्था नहीं कर पाता और उस व्यक्ति की जो मिनिमम आवश्यकता है वह उन आवश्यकताओं को पूरा नहीं कर पाता। तो ऐसे हालात को हम गरीबी कहते हैं। अर्थात अगर आप चाहते हैं अपने लिए भोजन ग्रहण करना, एक अच्छा खाना खाना, लेकिन आपके पास पैसे नहीं हैं। आप कपड़े पहनना चाहते हैं अच्छे, लेकिन आपके पास पैसे नहीं हैं। आप तरीके से रहना चाहते हैं घर में, लेकिन आपके पास घर नहीं है। तो ऐसे हालात, ऐसी स्थिति को ही हम गरीबी कहते हैं।
अब बात करते हैं कि गरीबी के क्या कारण हैं। गरीबी के कारण है नंबर एक, शिक्षा की कमी। अगर आप शिक्षित नहीं हैं तो बहुत हद तक आप गरीब रह जाते हैं। अगर आप शिक्षित हैं, पढ़े लिखे हैं, तो आप अपनी गरीबी को दूर कर सकते हैं। दूसरा होता है रोजगार के अवसर। अगर हमारे देश में रोजगार के अवसर नहीं हैं, माना कि आप पढ़े लिखे भी हैं लेकिन रोजगार के अवसर नहीं हैं, तो यह भी गरीबी का कारण है। नंबर तीन, बढ़ती जनसंख्या। देश के अंदर इतनी जनसंख्या बढ़ती जा रही है जिससे कि गरीबी तो होनी ही होनी है। जब तक हम बढ़ती हुई जनसंख्या को नियंत्रित नहीं करेंगे, जब तक हमें गरीबी का सामना करना ही पड़ेगा। और भ्रष्टाचार, जिस प्रकार देश के अंदर भ्रष्टाचार बढ़ता जा रहा है, वह भी गरीबी का एक कारण है, क्योंकि शिक्षा रोजगार उन्हीं लोगों को मिल रहा है जिनकी पहुंच है। समाज में हर एक व्यक्ति को शिक्षा और रोजगार नहीं मिल पा रहा भ्रष्टाचार के कारण। तो गरीबी के कारण में क्या क्या आ गया? नंबर एक, शिक्षा की कमी, बढ़ती हुई जनसंख्या, भ्रष्टाचार और बेरोजगारी, यह गरीबी के प्रमुख कारण हैं। अगला प्रश्न, सामाजिक समूह अर्थात सोशल ग्रुप। सामाजिक समूह ऐसे लोगों का समूह होता है जो एक समाज में रहते हैं और एक दूसरे से जुड़े रहते हैं। सामाजिक समूह मुख्य रूप से तीन प्रकार के होते हैं, प्राथमिक समूह, द्वितीयक समूह और तृतीयक समूह। प्राथमिक सामाजिक समूह वो होते हैं जो आपसे खून से जुड़े होते हैं, जैसे कि आपके माता-पिता, भाई-बहन, जिनसे आपका खून का संबंध होता है। प्राथमिक समूह की संख्या अधिकतर कम होती है। प्राथमिक समूह में हमारे रिश्तेदार भी आ जाते हैं, जैसे कि चाचा, ताऊ, चाची, ताऊ जी, बाबा, अम्मा, यह सभी लोग हमारे प्राथमिक समूह में ही आते हैं। दूसरा होता है द्वितीयक समूह। द्वितीयक समूह में ऐसे लोग आते हैं जिनसे हम अधिकतर मिलते रहते हैं, जैसे कि आपका अध्यापक, आपका सब्जी वाला, आपका दूध वाला, ऐसे लोग जिनसे हम मिलते रहते हैं। आपके मित्र भी आपके द्वितीयक समूह में आएंगे। जो भी आपके मित्र हैं, जो भी आपकी क्लास में पढ़ते हैं, वो भी आपके द्वितीयक समूह में आएंगे। तृतीयक समूह में ऐसे लोग आते हैं जिनसे हम कभी-कभी मिलते हैं और जिनसे हमारा दूर का संबंध होता है। माना कि आप किसी राजनीतिक दल का हिस्सा हैं, तो आप उस राजनीतिक दल के बाकी अन्य लोगों से कब मिलते हैं? साल में एक बार, दो साल में एक बार, पाँच साल में एक बार। और उनसे आपका दूर का संबंध इसलिए है क्योंकि वह भी तो उसी राजनीतिक समूह का हिस्सा है जिसका हिस्सा आप हो। तो ऐसे समूह को या ऐसे लोगों को तृतीयक समूह बोलते हैं। अगला प्रश्न, पर संस्कृतिकरण क्या है?
पर संस्कृतिकरण, देखिए पर का मतलब है पराई, संस्कृति यानी कि जो संस्कृति होती है, करण यानी कि अपनाना, दूसरे की संस्कृति में से कुछ भी अपनाना। उदाहरण के रूप में ये समझिए आप, जैसे कि मैं हिंदू हूँ और मेरा एक दोस्त है जो मुसलमान है। हम दोनों दोस्त हैं और दोनों के एक साथ रहते हैं। जब हम दोनों एक साथ रहते हैं तो हो सकता है कि वह मुसलमान भाई मेरे यहाँ पर दिवाली पर आए और होली पर आए और मेरे त्योहारों को समझ ले, और मैं उसके यहाँ पर ईद पर जाऊँ और उसके तौर तरीकों को समझ लूँ। जब एक संस्कृति के लोग दूसरी संस्कृति के लोगों के पास आते हैं, एक धर्म के लोग दूसरे धर्म के लोगों के साथ जुड़ते हैं, तो उनमें से कुछ अच्छाइयाँ और कुछ बुराइयाँ एक दूसरा व्यक्ति ग्रहण कर लेता है। जैसे कि छोटा उदाहरण और, मैं एक हिंदू हूँ और मैं नॉनवेज नहीं खाता। मेरा एक मित्र है मुसलमान, वह नॉनवेज खाता है। हम दोनों साथ रहते हैं, काफ़ी समय हो गया। धीरे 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 क्या होता है कि मैंने नॉनवेज खाना शुरू कर दिया उस व्यक्ति के साथ रहते हुए, क्योंकि वह अधिकतर बिरयानी खाता रहता था। अब इसको कुछ इस तरह भी समझ सकते हैं, मैं नॉनवेज नहीं खाता, मेरा मुस्लिम मित्र नॉनवेज खाता है। धीरे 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 उसने भी नॉनवेज खाना छोड़ दिया। किस वजह से? एक संस्कृति के लोग दूसरी संस्कृति के लोगों से मिलते हैं तो दूसरी संस्कृति में से कुछ न कुछ अच्छाइयाँ अथवा बुराइयों को अपना लेते हैं। इसको बोलते हैं पर संस्कृतिकरण, अर्थात पराई संस्कृति में से कुछ लेना। अगला प्रश्न, घरेलू हिंसा क्या होती है और घरेलू हिंसा के क्या कारण हैं? घरेलू हिंसा, देखिए घरेलू यानी कि घर, हिंसा यानी कि लड़ाई। एक ऐसी हिंसा, एक ऐसी लड़ाई झगड़े जो घर के अंदर बंद दरवाजे के पीछे होते हैं, उसको हम कहते हैं घरेलू हिंसा। उदाहरण के लिए आपके पिताजी ने आपकी मम्मी के कान पर दो थप्पड़ लगा दिए, तो यह हो गई घरेलू हिंसा। दूसरा उदाहरण, अगर आपने अपने भाई को थप्पड़ मार दिया तो यह भी हो गई घरेलू हिंसा। आपकी बहन ने आपको दो चांटे लगा दिए तो यह भी हो गई घरेलू हिंसा। यानी कि बंद दरवाजे के पीछे परिवार के सदस्यों द्वारा परिवार के सदस्यों के साथ ही लड़ाई झगड़े मारपीट को करना ही घरेलू हिंसा कहलाता है। यह भी एक अपराध है, क्योंकि घर के लोग ही अपने दूसरे घर के लोगों को मारपीट कर रहे हैं, तो यही तो घरेलू हिंसा कहलाएगा। घरेलू हिंसा के क्या कारण हो सकते हैं? संपत्ति, अर्थात प्रॉपर्टी। घर में अधिकतर लड़ाई किसकी वजह से होती है? संपत्ति की वजह से, मकान की वजह से, गाड़ी, बाइक, मोबाइल और बिल्डिंग की वजह से, कार की वजह से। तो घरेलू हिंसा का मुख्य कारण है संपत्ति का बंटवारा या संपत्ति पर अधिकार जताना। कभी-कभी अधिकारों के लिए भी होती है, या कभी परिवार का कोई एक सदस्य कुछ गलत करता है जिसकी वजह से बाकी के सदस्यों को कुछ नुकसान होता है, तब भी घरेलू हिंसा की जाती है। उदाहरण, आप बाहर जा रहे हैं और किसी से लड़के आ रहे हैं, तो उसके बाद भाई दूसरे के घर वाले तो आपके यहाँ शिकायत करने आएंगे, तो आपके पिताजी ने लठ लिया और आपको कूट दिया, तो ये भी तो कारण हो सकता है कि अगर आज आपके पिताजी आपको धर के नहीं कूटेंगे तो आप फिर लड़के आओगे, इससे परिवार को समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। तो यह घरेलू हिंसा का एक सबसे बेहतरीन उदाहरण था। अगला प्रश्न, ग्रामीण समाज की विशेषताएं बताइए। देखिए, भारत के अंदर अभी भी बहुत सारी जनसंख्या, लगभग लगभग 60 से 70% जनसंख्या गांवों में रहती है, तो उसको बोला जाता है ग्रामीण समाज। ग्रामीण समाज की विशेषताएं निम्नलिखित हैं। नंबर एक, कृषि पर निर्भरता, यानी कि हमारे यहाँ गांव में रहने वाले लोग आज भी खेतीबाड़ी पर निर्भर करते हैं। गरीबी, भारतीय ग्रामीण समाज में गरीबी एक बहुत बड़ी समस्या है। अगला है शिक्षा की कमी। भारतीय ग्रामीण समाज में शिक्षा की कमी है। शहरों की तुलना में गांव के अंदर शिक्षा की व्यवस्था कम है। जातिवाद, गांव के अंदर अभी भी जातिवाद एक बहुत बड़ी समस्या है। उच्च जाति, निम्न जाति, जातियों के बीच में दूरियां, जाति के हिसाब से लोगों से व्यवहार किया जाता है। तो यह भारतीय ग्रामीण समाज की कुछ समस्या है। गरीबी भी समस्या है, जातिवाद भी समस्या है, शिक्षा की कमी भी समस्या है और महिलाओं को अभी भी पर्दे में ही रहना पड़ता है। महिलाओं को इतनी स्वतंत्रता नहीं दी जाती ग्रामीण समाज के अंदर। तो यह था भारतीय ग्रामीण समाज की प्रमुख समस्याएं। अगला प्रश्न है, भारतीय शहरी समाज की कुछ विशेषता बताइए। शहरी समाज अथवा औद्योगिक समाज भी कहा जा सकता है, क्योंकि शहर के अंदर जो लोग रहते हैं, जैसे कि हम और आप जो दिल्ली जैसे महानगर में रहते हैं, उनको उद्योग धंधों पर ही निर्भर रहना पड़ता है। तो यहाँ की कुछ विशेषताएं निम्नलिखित हैं। नंबर एक, कृषि से दूरी। हमारा जो रोजमर्रा के जीवन में खेतीबाड़ी से इतना वास्ता नहीं पड़ता।
नौकरी पेशा लोग होते हैं, अर्थात सुबह जाते हैं दस बजे और शाम को छः सात बजे तक अपनी नौकरी करते हैं। तो दिन प्रतिदिन हमें दफ्तरों में जाना पड़ता है, शहरों के अंदर नौकरी करनी पड़ती है और वेतनमान मिलता है। सुविधाएँ अधिक होती हैं, शिक्षा, चिकित्सा और मनोरंजन के अच्छे साधन होते हैं। दूसरे छोटे-छोटे मकान होते हैं। ग्रामीण समाज में मकान तो बड़े-बड़े होते हैं, लेकिन शहरी समाज में मकान जो होते हैं इतने बड़े नहीं होते। आप देखते हो ना शहरों में कितने छोटे-छोटे मकान होते हैं, पचास गज, सौ गज, दो सौ गज। एक आम आदमी के लिए यही एक बहुत बड़ी बात होती है। अच्छा, संडे का इंतजार करते हैं, अगर कहीं भी जाना हो, आना हो, घूमना हो, छुट्टी वाले दिन का इंतजार करेंगे भैया शहरों के लोग। मनोरंजन के लिए सिनेमा हॉल जाते हैं, वॉक के लिए पार्क जाते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा नहाने की बात करेंगे तो वाटर पार्क चले जाएंगे। यही हमारे यहाँ पर मनोरंजन के साधन हैं। लोग एक दूसरे को कार्य की वजह से जानते हैं, सिर्फ कार्य के ही संबंध होते हैं। भावनात्मक लगाव कम होता है। जिस प्रकार गांव के लोगों के अंदर भावनात्मक लगाव अधिक होता है, उसी के विपरीत शहर के अंदर लोग एक दूसरे से भावनात्मक रूप से नहीं जुड़े होते, सिर्फ कार्यात्मक यानी कि कार्य के माध्यम से जुड़े होते हैं। तो यह थी भारत के शहरी समाज अथवा औद्योगिक समाज की कुछ विशेषताएं। अगला प्रश्न, भारतीय समाज में आश्रम व्यवस्था। आश्रम व्यवस्था, देखिए हम हिंदुओं के अंदर चार आश्रम माने जाते हैं, अर्थात जीवन के चार अवस्थाएं मानी जाती हैं। यह हमारे वेद पुराणों में लिखा हुआ है। मनुष्य की उम्र को अधिकतम सौ वर्ष माना गया है, जिसमें से चार आश्रम होते हैं। अगर हम बात करते हैं एक से पच्चीस साल की उम्र, तो इसे बोलते हैं ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य यानी कि भारतीय समाज में, हिंदू धर्म में एक से पच्चीस साल तक की उम्र में कोई भी व्यक्ति अपना शरीर बनाएगा और शिक्षा ग्रहण करता है और अपने शरीर पर विशेष ध्यान देता है और विद्यार्थी की भूमिका में रहता है, जिसे हम बोलते हैं ब्रह्मचर्य। दूसरा आश्रम लगता है पच्चीस वर्ष के बाद, पच्चीस से पचास वर्ष की अवस्था में, जिसे हम बोलते हैं गृहस्थ। इस अवस्था में, इस उम्र में कोई भी व्यक्ति शादी संबंध करता है, अपने बच्चों का लालन पालन पोषण करता है और माता-पिता की भूमिका में आता है। उसके बाद तीसरा आश्रम आता है वानप्रस्थ। वानप्रस्थ का मतलब होता है कि भैया अब एक काम करो, आप आप पचास साल के हो गए, आप घर के बाहर रहो, घर के अंदर बेटे की बहू बेटियां आ जाएंगी, आप अपने परिवार के लोगों को बाहर से रहकर ही दिशा निर्देश दो, क्या सही है और क्या गलत है। जब आप पचहत्तर वर्ष के हो जाते हैं तो उसके बाद आता है संन्यास आश्रम। सब कुछ छोड़ दीजिए, अपना जीवन यह मान के चलिए कि अब आपने अपना जीवन भगवान को देना है। दान करिए, धर्म करिए और यात्रा कीजिए, माता रानी के दरबार में जाइए, बाबा भोलेनाथ के दरबार में जाइए और अपना जीवन भगवान को अर्पित कर दीजिए। इस तरह चार आश्रम होते हैं। नंबर एक ब्रह्मचार्य, नंबर दो गृहस्थ, नंबर तीन वानप्रस्थ, नंबर चार संन्यास। यही भारतीय समाज की आश्रम व्यवस्था है। अगला प्रश्न, मूल्य क्या होते हैं और मूल्यों के प्रकार बताइए। देखिए, मूल्य का अर्थ होता है अच्छी अच्छी बातें, ईमानदारी, वफादारी, सच्चाई, महिलाओं का सम्मान, बुजुर्गों का सम्मान, गरीबों की मदद, चोरी न करना, झूठ न बोलना, इन सबको ही हम बोलते हैं मूल्य और नैतिकता। समाज में अगर आप रहना चाहते हैं तो मूल्यों का होना बहुत ही आवश्यक है। मैंने आपको बताया ना मूल्य क्या होते हैं, ईमानदारी, महिलाओं का सम्मान, बड़ों का सम्मान, बुजुर्गों का सम्मान, कार्य के प्रति ईमानदारी, समय का पालन करना, बच्चों से अच्छी तरीके से बोलना, बुजुर्गों की इज्जत करना, चोरी न करना, झूठ न बोलना, यह सब मूल्य और नैतिकता कहलाते हैं। अब मनुष्य के अंदर मूल्य कहाँ से आते हैं? तो सबसे पहले बात करते हैं पारिवारिक मूल्य। पारिवारिक मूल्य ऐसे मूल्य होते हैं जो परिवार द्वारा अपने बच्चों को दिए जाते हैं। दूसरे होते हैं शैक्षणिक मूल्य, अर्थात शिक्षा प्राप्त करने के बाद जो मूल्य मनुष्य को मिलते हैं उनको बोलते हैं शैक्षणिक मूल्य। फिर आते हैं हमारे सामाजिक मूल्य। ऐसे मूल्य यानी कि ऐसी अच्छी बातें जो हमने समाज से सीखी होती हैं उसे बोलते हैं सामाजिक मूल्य। पारिवारिक मूल्य, शैक्षणिक मूल्य और सामाजिक मूल्य, यह होते हैं मूल्य। मूल्य यानी कि अच्छी बातें, ईमानदारी, वफादारी, सच्चाई, झूठ ना बोलना, चोरी ना करना, महिलाओं का सम्मान करना, यह सभी मूल्य होते हैं। अब बात करते हैं समाज। समाज क्या है? समाज लोगों का एक समूह है जो एक दूसरे के साथ सुख दुख में काम आते हैं। समाज लोगों का एक समूह होता है जो एक दूसरे के साथ दुख में और सुख में काम आते हैं, जो एक दूसरे से भावनात्मक रूप से जुड़े होते हैं। उदाहरण के लिए हिंदू समाज, मुस्लिम समाज, जाट समाज, वाल्मीकि समाज, गुर्जर समाज।
समाज के लोग एक दूसरे की ज़रूरतों का ख्याल रखते हैं, क्योंकि कोई भी व्यक्ति अपने आप अपनी सभी आवश्यकताओं को पूरी नहीं कर सकता। तो समाज लोगों का एक ऐसा समूह होता है जो एक दूसरे के साथ सुख दुख में हर स्थिति में काम आते हैं। जब आपके यहाँ शादी होगी तो भी समाज की ज़रूरत पड़ेगी और जब आपके यहाँ कोई दुख भरा घटना घटेगी तब भी समाज की आवश्यकता होगी। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है जिसको समाज में रहना होता है और समाज के अनुसार चलना होता है। हर एक समाज की अपनी रीति, नियम, कायदे, परंपराएं होती हैं। तो समाज लोगों का एक समूह होता है। अगला प्रश्न, परिवार क्या है? परिवार के प्रकार बताइए और परिवार के कार्य बताइए। तो परिवार एक ऐसी सामाजिक संस्था है जिसमें कोई भी व्यक्ति अपना जीवन गुजारता है। परिवार लोगों का ऐसा समूह होता है जिनका खून का संबंध होता है। परिवार ऐसे लोगों का समूह होता है जो एक ही छत के नीचे अपना सारा जीवन गुजारते हैं। परिवार दो प्रकार के होते हैं, एकल परिवार और संयुक्त परिवार। एकल परिवार एक ऐसा परिवार होता है जिसमें माता-पिता अपने बच्चों के साथ रहते हैं। छोटा परिवार होता है, अधिकतर शहरों में होता है एकल परिवार। दूसरी तरफ होता है संयुक्त परिवार। संयुक्त परिवार एक ऐसा परिवार होता है जहाँ पर दादा, दादी, ताऊ जी, ताई जी, चाचा जी, मम्मी, पापा, बेटा, बेटी, बहन, भाई, सभी लोग, बड़ा परिवार एक छत के नीचे रहते हैं, मिलजुल कर रहते हैं। भारतीय समाज में गांव के अंदर संयुक्त परिवार की परंपरा है। एकल परिवार अधिकतर शहरों में मिलते हैं और छोटे होते हैं और संयुक्त परिवार गांवों में मिलते हैं और बड़े होते हैं। अब बात करते हैं परिवार के कार्य। देखिए, परिवार क्या करता है। जन्म से लेके मृत्यु तक आपका परिवार आपके साथ रहता है। परिवार हमारे शिक्षा की व्यवस्था करवाता है, परिवार शादी समारोह की व्यवस्था करवाता है, परिवार हमारे खर्चे पूरे करता है, परिवार हमारी सुरक्षा करता है, परिवार हमें नैतिकता बताता है, मूल्य बताता है, परिवार हमारा समाजीकरण करता है, परिवार हमें सिखाता है कि हमको किस तरह समाज में रहना है, लोगों से किस प्रकार की बातें करनी है। हमारी ट्यूशन फीस, हमारी स्कूल फीस भी हमारा परिवार देता है। हमारे लिए लड़की देख के आना, लड़का देख के आना, फिर हमारी शादी कराना, फिर हमारे बच्चों के बच्चों का भी लालन पालन पोषण करना, और जब हम मर जाते हैं तो चार कंधों पर भी हमारा परिवार ही हमको लेकर जाता है शमशान घाट तक। तो मनुष्य के जीवन में जन्म से लेकर मृत्यु तक परिवार की एक महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो कमेंट करके आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपका परिवार संयुक्त परिवार है या एकल परिवार है। अनुसूचित जातियां कौन सी होती हैं और अनुसूचित जातियों की क्या समस्याएं हैं भारतीय समाज में। देखिए, अनुसूचित जातियां, शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल कास्ट, एससी वाले कहते हैं ना, हम एससी में आते हैं, उन्हें अनुसूचित जातियां कहा जाता है। अनुसूचित जातियों के कुछ उदाहरण हैं वाल्मीकि और जाटव। तो देखिए, अनुसूचित जाति की जो प्रमुख समस्या है, नंबर एक गरीबी, नंबर दो शिक्षा की कमी, रोजगार की कमी, सम्मान की कमी, बंधुआ मजदूरी और इनकी महिलाओं का सम्मान नहीं होता, यह भी एक समस्या है। हम बात करते हैं भारतीय समाज में अनुसूचित जातियों की क्या समस्या है। शिक्षा की कमी तो है ही है, पढ़ने के उचित अवसर नहीं दिए गए। दूसरी बात, रोजगार की कमी भी है, जब शिक्षा नहीं है तो रोजगार भी नहीं होगा। समाज में उचित दर्जे का सम्मान नहीं मिलता, बंधुआ मजदूरी करवाई जाती है, अर्थात काम करा लिया जाता है फिर उसके बदले पैसे भी नहीं दिए जाते। और छुआछूत, यानी कि आज भी इनको निम्न स्तर का प्राणी माना जाता है और कहा जाता है कि उचित दूरी बनाकर रखिए, तो छुआछूत भी एक समस्या है इस जाति की। समझ आ गया? ठीक है जी, अनुसूचित जातियां यानी कि शेड्यूल कास्ट। अब बात करते हैं वस्तु विनिमय प्रणाली। देखिए, वस्तु विनिमय प्रणाली क्या होती थी पुराने समय में, जब हमारे देश के अंदर मुद्रा अर्थात पैसे की कमी थी, पेपर के नोट, धातु के सिक्के कम छपते थे, तो गांव में क्या होता था, लोग एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु खरीदते और बेचते थे। इवन मेरे गांव में तो अभी तक ऐसा होता है कि आप गेहूं लेकर जाइए और दुकानदार आपको चीनी दे देगा, साबुन दे देगा, कोलगेट दे देगा। तो इस तरह का जो सिस्टम था उसको बोला गया वस्तु विनिमय प्रणाली, यानी कि एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु का लेन देन। यह तब किया जाता था जब मुद्रा की बहुत कमी थी। शहरों में तो वस्तु विनिमय प्रणाली अभी भी नहीं होती, यहाँ पे तो पैसे चलते हैं, लेकिन भारत के बहुत सारे ऐसे गांव हैं जहां पर वस्तु विनिमय प्रणाली अभी भी होती है। अब बात करते हैं संत कबीर की विचारधारा। अगला प्रश्न, संत कबीर की विचारधारा। संत कबीर एक महान कवि थे और उन्होंने सभी धर्मों के अंदर जो भी बुराइयां थीं उन सब की बुराइयां लिखी। संत कबीर मूर्ति पूजा का विरोध करते थे। उन्हें ऐसा लगता था कि हिंदू धर्म में मूर्ति पूजा एक गलत विचारधारा है। संत कबीर मुसलमानों के लिए भी लिखते हैं और कहते हैं कि मस्जिद के ऊपर चढ़कर जोर जोर से नमाज पढ़ना यह भी एक सामाजिक बुराई है।
इस प्रकार हिंदू धर्म के अंदर जो कमियां हैं, मुस्लिम धर्म के अंदर जो कमियां हैं, इस्लाम धर्म के अंदर जो कमियां हैं, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, किसी भी धर्म के अंदर जो भी कमियां थी, कबीर बिना डरे बिना घबराए बहुत ही साफ-साफ तरीके से उन धर्म के अंदर होने वाली बुराइयों का विरोध करते थे और समझाते थे कि भैया सबसे बड़ा जो धर्म है वह है मानव धर्म, मानवता। मानवता की सेवा करने से ही भगवान खुश होते हैं, इसलिए हमको भगवान की सेवा करनी चाहिए। और धर्म के अंदर बलि देना, उपवास रखना, नमाज पढ़ना, कुर्बानी देना, यह सब बुराइयों के रूप में वह कहते थे और कहते थे धर्म के अंदर इन सब की जगह नहीं होती। कोई भी भगवान या कोई भी अल्लाह यह नहीं चाहता कि उनकी संतानों को किसी प्रकार का दुख हो और वह कोई भी कष्ट उठाकर किसी तरह की पूजा या आराधना करें। लिंग अनुपात। लिंग अनुपात का अर्थ होता है किसी भी गांव, देश अथवा शहर में पुरुषों के मुकाबले स्त्रियों की संख्या। एक हजार पुरुषों पर कितनी महिलाएं हैं। उदाहरण के लिए किसी गांव में अगर एक हजार पुरुष हैं और उस गांव में आठ सौ महिलाएं हैं तो यह लिंग अनुपात हजार अनुपात आठ सौ का अनुपात माना जाएगा। अब बात करते हैं पति भ्राता विवाह। पति यानी कि हस्बैंड, भ्राता यानी कि भाई, पति के भाई के साथ की जाने वाली शादी। यह भारतीय समाज में या किसी भी समाज में तब की जाती है जब कोई नई नवेली दुल्हन के पति की मृत्यु हो जाती है तो ससुराल वाले उसके अर्थात पति के भाई के साथ, यह भाई बड़ा भी हो सकता है अथवा छोटा भी हो सकता है, उस नई नवेली दुल्हन की शादी करवा देते हैं। इस तरह के विवाह को पति भ्राता विवाह कहा जाता है। अगला प्रश्न, मुस्लिम विवाह के प्रकार अर्थात इस्लाम के अंदर कितने प्रकार के विवाह होते हैं। देखिए, इस्लाम के अंदर मुख्य रूप से चार प्रकार के विवाह होते हैं। नंबर एक निकाह, नंबर दो फासिद, नंबर तीन वातिल, नंबर चार मुता। सबसे जो पवित्र विवाह माना जाता है वह निकाह को माना जाता है, जिसमें लड़के और लड़की की सहमति होती है और दो गवाह तथा एक काजी का होना अत्यंत आवश्यक होता है। मुसलमानों में सबसे पवित्र विवाह निकाह को ही माना जाता है। भाषावाद और इसके नकारात्मक प्रभाव। देखिए, भाषावाद का मतलब होता है जब किसी एक भाषा को बोलने वाले लोग, मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देता हूं, जैसे कि जो लोग पंजाबी बोलते हैं अगर वो एक साथ हो जाएं और वह अपनी ही भाषा के लोगों को साथ दें, चाहे वो कोई भी गलत बात हो, चाहे कोई सही बात हो, किसी भी गलत या सही बात में भाषा को बोलने वाले लोग जब एक दूसरे का ही साथ देते हैं तो इसको बोलते हैं भाषावाद। और वहाँ की सरकार, चाहे वो किसी गांव की हो, चाहे शहर की हो, चाहे देश की हो, एक ही भाषा के बोलने वाले लोगों का पक्ष लेती है, साथ देती है, तो इसको बोलते हैं भाषावाद। भाषावाद एक प्रकार की चुनौती भी है, क्योंकि एक सी भाषा बोलने वाले लोग एक साथ हो जाएंगे तो अन्य भाषाओं को वो अपने आप से छोटा समझेंगे और अन्य भाषाओं के लोगों पर वह दबाव बनाने की कोशिश करेंगे। तो भाषावाद एक समस्या के रूप में भी देखी जा सकती है। हम बात करते हैं शहरी समाज की समस्याएं। जो लोग शहरों में रहते हैं, जैसे कि हम लोग दिल्ली में रहते हैं, तो यहाँ पर क्या समस्या है? देखिए, शहरी समाज की जो समस्या है, सबसे पहले है प्रदूषण। प्रदूषण शहर के अंदर रहने वाले लोगों की सबसे बड़ी समस्या है। फिर है औद्योगिकरण। उद्योग धंधे इतनी तेज़ी से बढ़ रहे हैं कि यह पर्यावरण को नुकसान पहुंचा रहे हैं। फिर है आपसी तालमेल की बहुत ज़्यादा कमी, यानी कि हम लोगों के अंदर अर्थात शहर के अंदर रहने वाले लोगों के बीच में आपसी तालमेल बहुत कम होता है और यह भावनात्मक रूप से कम जुड़े रहते हैं। सुरक्षा, शहर के अंदर सुरक्षा भी एक बहुत बड़ी समस्या है। अपराध, हम देखते हैं गांव की तुलना में शहर के अंदर अधिक अपराध होते हैं। चोरी, बलात्कार, हत्या, छीना झपटी जैसे अपराध भी शहर के अंदर अधिक होते हैं। तो शहरी समाज की यही समस्या है। अब बात करते हैं राष्ट्रीय एकीकरण। राष्ट्रीय एकीकरण का मतलब होता है सारा देश एक साथ एकत्रित हो जाए, यानी कि जब देश के अंदर रहने वाले सभी लोग एक दूसरे से मिल जाते हैं, जुड़ जाते हैं, साथ साथ आ जाते हैं, तो इसको बोलते हैं राष्ट्रीय एकीकरण। राष्ट्रीय एकीकरण के निम्नलिखित घटक हैं। देश के लोग किस प्रकार एक होते हैं। एक छोटा सा उदाहरण, संविधान। संविधान हमारे देश के लोगों को जोड़ता है। राष्ट्रीय त्योहार, खेल, जब अभी आपने देखा होगा जब वर्ल्ड कप हो रहा था हिंदुस्तान और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, तो हमारे देश का बच्चा बच्चा एक हो गया था। सब लोग चाहते थे कि हमारा देश जीत जाए। संस्कृति, धर्म, जाति, संविधान, शिक्षा, शिक्षित समाज भी बहुत जल्दी एकत्रित हो जाता है। तो राष्ट्रीय एकीकरण के जो घटक हैं, राष्ट्रीय ध्वज, संविधान, भाषा, जाति, धर्म, राष्ट्रीय त्योहार, इस समय यही हमारे राष्ट्र को एक करते हैं, यानी कि राष्ट्र के लोगों को एक साथ लेकर आते हैं, लोग एक दूसरे से जुड़ जाते हैं, इसको बोलते हैं राष्ट्रीय एकीकरण। अब बात करते हैं महिला सशक्तिकरण। महिला सशक्तिकरण, महिला यानी कि औरत, सशक्तिकरण यानी कि मजबूत होना।
जब से हमारा देश आज़ाद हुआ है, महिलाओं ने इस देश में बहुत अधिक तरक्की की है और इसके क्या कारण हैं? नंबर एक, महिला की शिक्षा में वृद्धि, अधिकारों में वृद्धि, महिलाओं को आरक्षण देना, दहेज के खिलाफ कानून बनाना, कन्या भ्रूण हत्या के खिलाफ कानून बनाना, कम उम्र में शादी के खिलाफ कानून बनाना, इस सब कानूनों की वजह से भारत के अंदर महिला सशक्त हो रही है, महिला मजबूत हो रही है, महिला आत्मनिर्भर हो रही है। जब किसी देश की, किसी गांव की, किसी क्षेत्र की महिला समाज में इज्जत बनाती है, आगे बढ़ती है, सम्मान हासिल करती है, रोजगार हासिल करती है, तो इसको ही हम महिला सशक्तिकरण कहते हैं। महिला सशक्तिकरण समाज के लिए बहुत अच्छा है और इससे महिलाओं को समाज में बढ़ने के अवसर मिलते हैं। इसलिए सरकार जो भी काम कर सकती है महिलाओं को मजबूत करने के लिए, जितने भी अधिक अधिकार दे सकती है, वही महिला सशक्तिकरण कहलाता है। अब बात करते हैं आंकड़े और उनके प्रकार और उनके स्रोत। आंकड़े का मतलब होता है जानकारी एकत्रित करना, किसी भी घटना के बारे में, जनसंख्या के बारे में, व्यवसाय के बारे में जानकारी को एकत्रित करना आंकड़े कहलाता है। आंकड़े दो प्रकार के होते हैं, प्राथमिक आंकड़े और द्वितीयक आंकड़े। प्राथमिक आंकड़े वो होते हैं जो हम स्रोत से, यानी कि जहां से वो आंकड़े निकलते हैं वहीं से हम उन आंकड़ों को एकत्रित करते हैं, तो इसे बोलते हैं प्राथमिक आंकड़े। उदाहरण के लिए अगर कोई आपसे आपके पिताजी का नाम सीधे रूप से आकर पूछता है तो यह कहलाएगा प्राथमिक आंकड़े। द्वितीयक आंकड़े, द्वितीयक आंकड़े ऐसे आंकड़े होते हैं जो हम सीधे स्रोत से नहीं एकत्रित करते। जैसे अगर मुझे आपके पिताजी का नाम पूछना है और वह मैं आपके विद्यालय में जाकर पता करूं या आपके आसपास के लोगों से पता करूं, तो यह द्वितीयक आंकड़े होते हैं। प्राथमिक आंकड़ों को एकत्रित करने में समय लगता है, द्वितीयक आंकड़े आसानी से एकत्रित हो जाते हैं। प्राथमिक आंकड़े शुद्ध होते हैं और द्वितीयक आंकड़ों की शुद्धता की कोई भी गारंटी नहीं होती। जब हमारे देश की सरकार योजना बनाती है, भविष्य के लिए विकास करती है, तो उसको आंकड़ों की आवश्यकता पड़ती है। अगर आंकड़े सही होते हैं तो हमारी सरकार हमारे लिए अच्छी-अच्छी और सही योजना बना पाती है। प्यारे छात्रों, यह वीडियो थी समाजशास्त्र अर्थात SOCIOLOGY के बारे में, कक्षा बारहवीं। माय डियर स्टूडेंट्स, अगर आपको किसी भी और विषय पर वीडियो बनवानी है या आप किसी भी और विषय के महत्वपूर्ण प्रश्न चाहते हैं तो स्क्रीन पर जो नंबर दे रखा है आप उस पर मुझे मैसेज कर सकते हैं या कॉल कर सकते हैं, या आप कमेंट सेक्शन में जाकर लिख सकते हैं। मैं आपके लिए कोशिश करूंगा कि समय रहते हुए एक अच्छी सी वीडियो बना के दूं जो आपको पढ़ाई में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। धन्यवाद।